Levels of Measurement में सबसे हाईएस्ट लेवल ऑफ मेजरमेंट जो है वो Ratio है, यानी ऐसे न्यूमेरिकल वैल्यूज़ जिनके अंदर चार करेक्टरिस्टिक्स पाए जाते हैं जो न्यूमेरिकल Data के हैं, तो हम कहते हैं कि ये जो Data है इसका लेवल ऑफ मेजरमेंट Ratio है। अब देखिए इंटरवल में जो बातें मैंने आपसे कही उसमें यहाँ तक इस्टेब्लिश हुआ था कि इंटरवल Data में तीन करेक्टरिस्टिक्स होते हैं, वो रिकग्निशन के काम आता है, उसके अंदर ऑर्डर पाया जाता है और उसके अंदर किसी दो कंसेक्यूटिव नंबर्स के दरमियान डिफरेंस जो होता है वो बराबर होता है। लेकिन आप एक करेक्टरिस्टिक्स अब हम देखते हैं जो उसमें नहीं है, और वो ये है कि आप देखिए सेल्सियस में बेसिकली हीट मेजर करने का स्केल है ना, किसी बॉडी में अमाउंट ऑफ हीट कितनी है। क्या जब मैं कहता हूँ कि किसी किसी बॉडी में उसका टेम्परेचर ज़ीरो डिग्री सेल्सियस है, तो क्या आप इससे ये फैसला कर सकते हैं कि उस बॉडी में या उस ऑब्जेक्ट में अमाउंट ऑफ हीट जो है वो एब्सेंट है, नहीं है? एक और मिसाल लेके वापस इस पे आता हूँ। अगर मैं ये कहूँ कि किसी शख्स की किसी टेस्ट में नंबर ज़ीरो आए हैं, तो क्या आप ये कह पाएंगे कि ज़ीरो नंबर हिस्ट्री में, let's say history में किसी के नंबर ज़ीरो आने से मुराद ये है कि उसका उसके अंदर हिस्ट्री का नॉलेज एब्सेंट है, है ही नहीं, सिरे से मौजूद ही नहीं है। ऐसे बहुत सारे ज़ीरो हैं हमारी मेजरमेंट्स में जिनका मतलब ज़ीरो होने के बावजूद भी ये मतलब नहीं अखज़ किया जा सकता कि ये करेक्टरिस्टिक उस ऑब्जेक्ट में मौजूद ही नहीं है जिसको हम मेजर कर रहे हैं। जैसे हीट में मैंने कहा कि आप जब कहते हैं कि किसी ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर ज़ीरो सेल्सियस है तो that never means कि उसके अंदर अमाउंट ऑफ हीट एब्सेंट हो गई है। इस स्केल पे, सेल्सियस स्केल पे ज़ीरो है, लेकिन ये एब्सोल्यूट ज़ीरो नहीं है। एब्सोल्यूट ज़ीरो कैसे होता है? मिसाल के तौर पे मैं आपसे ये कहूँ कि मेरी जेब में ज़ीरो रुपीज़ हैं, मेरी इनकम सिफर है, तो देखें ये ज़ीरो क्या ज़ाहिर करता है? इस ज़ीरो का मतलब है कि मेरे इनकम ज़ीरो का मतलब मेरे पास कोई पैसे नहीं आते। मेरी जेब में ज़ीरो रुपीज़ हैं, इसका मतलब है कोई रुपए मेरी जेब में बिल्कुल नहीं है।
इसी तरह किसी चीज़ की हाइट ज़ीरो का मतलब क्या होता है कि हाइट एब्सेंट है, वेट ज़ीरो का मतलब है वेट एब्सेंट है। लेकिन टेम्परेचर ज़ीरो सेल्सियस का मतलब ये नहीं है कि कि हीट एब्सेंट है। तो इसका मतलब है तमाम ज़ीरो जो हम इस्तेमाल करते हैं अपने Data में, उन तमाम ज़ीरोज़ का ऑटोमेटिक मतलब उस करेक्टरिस्टिक का एब्सेंट होना नहीं होता। ये बात हमें ख़ुद से अश्योर करनी पड़ती है, इसको ख़ुद से ध्यान देना पड़ता है कि कौन से ज़ीरो एब्सोल्यूट हैं और कौन से ज़ीरो एब्सोल्यूट नहीं हैं। जहाँ पे ज़ीरो का मतलब एब्सेंस ऑफ वेरिएबल ना हो, उसको हम कहते हैं ये आर्बिट्रेरी ज़ीरो है, ये असल जो ज़ीरो है एब्सोल्यूट ज़ीरो नहीं है, ये इस स्केल का ज़ीरो है, अदरवाइज उस वेरिएबल का ज़ीरो नहीं है जिसको मैं मेजर कर रहा हूँ। अब इसका हमें बेसिकली समझना इसको क्यों है। देखिए, दो चीज़ों में मैं कंपैरिजन करना चाहता हूँ। मसलन मैं कहता हूँ कि मैंने दो लोगों का देखना है कि इनमें से तेज़ कौन दौड़ता है, और मैं एक को सामने वाली दीवार को हाथ लगाना है और यहाँ से दौड़ शुरू करनी है। एक को मैं यहाँ खड़ा कर लेता हूँ जहाँ मैं हूँ, और एक थोड़ा सा मुझसे आगे से शुरू कर लेता है। हम एक जगह से शुरू नहीं करते, उसका ज़ीरो वहाँ है, मेरा ज़ीरो यहाँ है, हम दो फ़र्क जगहों पे ज़ीरो पे हैं, हम दोनों यहाँ से दौड़ लगाते हैं। और तो क्या आप फैसला कर सकेंगे कि कौन ज़्यादा तेज़ दौड़ता है? ये फैसला तब तक नहीं हो सकता जब तक कि हम दोनों एक जगह से शुरू ना करें। और थ्योरेटिकली स्पीकिंग जो भी पॉसिबल जगह जिससे पीछे हम कहीं नहीं जा सकते वो ज़ीरो है, एब्सोल्यूट ज़ीरो है। यानी किसी चीज़ की एब्सेंस उसका सबसे पहला स्टार्टिंग पॉइंट हो सकता है, इससे पीछे वो नहीं जा सकता, इससे पीछे नेगेटिव हो जाता है। जब तक मुझे किसी Data सेट में ये यकीन ना हो कि जिसको मैं ज़ीरो कह रहा हूँ ये ज़ीरो एब्सोल्यूट ज़ीरो है, तो मैं ये भी मैं उन दो चीज़ों के दरमियान या दो ऑब्जेक्ट्स के दरमियान किसी करेक्टरिस्टिक के अगेंस्ट उनका कंपैरिजन नहीं कर सकता। कंपैरिजन के लिए लाजमी है कि वो एक जगह से स्टार्ट हों और वो एक जगह अलावा एब्सोल्यूट ज़ीरो के और कोई नहीं हो सकती। बाकी तमाम अगर मैं कोई रेफरेंस पॉइंट रखूँगा तो वो आर्बिट्रेरी हो जाते हैं, सिर्फ एब्सोल्यूट ज़ीरो एक ऐसा पॉइंट है। जिस Data सेट में अब आप देखें कि उसका ज़ीरो एब्सोल्यूट है, जैसे वेरिएबल्स कैसे हैं, इनकम है आपकी, हाइट है, वेट है, जो मैंने बताया, ये एब्सोल्यूट ज़ीरो वाले वेरिएबल्स हैं। जिसका भी ज़ीरो एब्सोल्यूट होगा वेरिएबल का, हम कहेंगे कि ये Ratio नंबर्स हैं, ये Ratio Data है और इनमें करेक्टरिस्टिक्स के दरमियान Ratio निकाली जा सकती है, एक को दूसरे से डिवाइड किया जा सकता है और जो आंसर आएगा वो मीनिंगफुल होगा। लेकिन अदरवाइज़ अगर उनके ज़ीरो एब्सोल्यूट ना हो तो उनमें रेशोज़ नहीं निकाली जा सकती और Data एनालिसिस के वक्त वो तमाम एनालिसिस जो Ratio को वर्कआउट करते हैं वो वाले एनालिसिस अप्लाई नहीं किए जा सकते उन नंबर्स के ऊपर जिन नंबर्स के अंदर ज़ीरो एब्सोल्यूट नहीं होता। तो Ratio का मतलब ये हुआ, आप अगर मैं सम करूं तो ये Data सेट वो है, यानी ये न्यूमेरिक वो न्यूमेरिकल वैल्यू है जिसके अंदर चारों करेक्टरिस्टिक्स हैं, रिकग्नाइज भी किया जा सकता है, ऑर्डर भी इनमें होता है, इंटरवल भी होता है और इजाफी बात यह है कि इनका ज़ीरो एब्सोल्यूट होता है। तो आप इसका जिस भी Data सेट का ज़ीरो एब्सोल्यूट होगा वो Ratio वेरिएबल कहलाएगा और Ratio Data सॉरी कहलाएगा और आप उसके ऊपर मीनिंगफुल तरीके से रेशोज वर्कआउट कर सकते हैं। अगर आपका Data Ratio करेक्टरिस्टिक्स नहीं रखता तो आप इसके ऊपर वो कोई एनालिसिस परफॉर्म नहीं करेंगे जिसमें रेशोज़ का इस्तेमाल होता हो। बिल्कुल पिछले मॉड्यूल्स की तरह इसकी स्लाइड पे भी मैंने आपके लिए मिसालों से इसकी वजाहत की हुई है और इसके करेक्टरिस्टिक्स को बयान किया हुआ है। मेरी बात को मज़ीद समझना हो तो आप इन स्लाइड्स के ऊपर दिया गया दी गई इंफॉर्मेशन को पढ़ सकते हैं। अब अगर मैं इन चारों स्केल्स को आपके लिए एक जगह पे सम करूं ताकि आप कंपैरिजन कर सकें, तो आप देखिए कि हमने चार करेक्टरिस्टिक्स की बात की, ठीक है। पहला था रिकग्निशन, दूसरा था रैंकिंग यानी ऑर्डर, तीसरा था इक्वल इंटरवल और चौथा था एब्सोल्यूट ज़ीरो। इनको मैंने वर्टिकली लिखा और जो चार आपके स्केल्स ऑफ मेजरमेंट हैं, Nominal, Ordinal, इंटरवल और Ratio, उनके अगेंस्ट आप देखें तो Nominal में सिर्फ एक करेक्टरिस्टिक है कि उसके अंदर आने वाले नंबर जो हैं उसके ज़रिए आप Data को रिकग्नाइज यानी सब्जेक्ट्स को रिकग्नाइज कर सकते हैं वेरिएबल को। Ordinal में आप रिकग्निशन के अलावा उनमें एक तरतीब भी पाई जाती है, बड़ा नंबर बड़ी वैल्यू उस वेरिएबल के ज़्यादा होने को ज़ाहिर करती थी। इंटरवल में आप चले जाएं तो ये भी इस्टेब्लिश हो जाता है इस Data में कि इनके किसी दो कंसेक्यूटिव नंबर्स के दरमियान डिस्टेंस एक जैसा है। और Ratio में वो तमाम Data जिसके अंदर ज़ीरो जो होगा वो एब्सोल्यूट ज़ीरो को रिप्रेजेंट करेगा, तो हम कहेंगे कि ये चार। और हर नेक्स्ट में आप देखिए पिछले करेक्टरिस्टिक्स शामिल होते हैं, यानी अगर किसी चीज़ का ज़ीरो एब्सोल्यूट है ना तो ये पॉसिबल नहीं है कि उसका इंटरवल इंटरवल सेम ना हो।
उसके कंसेक्यूटिव नंबर्स के दरमियान फासला एक ना हो, ये पॉसिबल ही नहीं है। उसके ज़रिए से आप उनमें ऑर्डर ना हो, ये मुमकिन ही नहीं है। आप उससे रिकग्नाइज़ कर सकें ये इसकी पॉसिबिलिटी ना कर सकें रिकग्नाइज़, इसकी पॉसिबिलिटी नहीं है। तो हर हायर लेवल में पिछले लेवल के करेक्टरिस्टिक्स इनहेरेंटली मौजूद होते हैं। तो आप इस टेबल के ज़रिए से अपने इस पूरे पिछले मॉड्यूल्स में जो हमने Levels of Measurement को पढ़ा, आप इसकी एक समरी अपने याद दहानी के लिए इस टेबल की सूरत में अपने ज़हन में रख सकते हैं।